Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel इस वीडियो में हम लोग अपना Deep Learning Playlist continue करेंगे अगर आपको याद होगा हमने last वीडियो में Activation Functions पढ़ना start किया था और हमने 3 बहुत important Activation Functions के बारे में पढ़ाई की थी हमने पढ़ा था Sigmoid के बारे में, Tanage के बारे में और Relu के बारे में अब आज हम लोग अपना discussion बिलकुल उसी point से continue करेंगे हम लोग सबसे पहले discuss करेंगे कि Relu में क्या problem है हम discuss करेंगे the dying Relu problem और फिर हम Relu के कुछ variants पढ़ेंगे precisely हम लोग 4 अलग variants पढ़ेंगे Relu के इस वीडियो में और हम देखेंगे कि कैसे वो Relu की problems को solve करते हैं so let's start the video so हमने last video में जो तीन activation functions पढ़े थे उसमें सबसे last में हमने पढ़ा था Relu जिसको हम rectified linear unit बुलाते हैं and हमने ये भी पढ़ा था कि for all practical purposes this is the best choice for hidden layers मतलब आज की rate में जादा तर लोग अगर एक neural network train करते हैं तो hidden layer के neurons में activation function Relu ही रखते हैं because बहुत सारे फायदे हैं including इसमें vanishing gradient problem नहीं होता ये सब हमने last video में देखा था so सब कुछ ठीक है but there are certain problems Relu की भी कुछ परिशानिया है मैंने आपको last video में बताया भी था बड़ जो सबसे बड़ी परिशानी है जो सबसे बड़ा disadvantage होता है Relu का वो मैंने आपको last video में नहीं बताया था वहीं से हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे और उस परिशानी का नाम है Dying Relu Problem ठीक है Dying Relu Problem क्या होता है कि कभी कभी ऐसा होता है कि अगर आपने activation function Relu लगा रखा है तो कुछ neurons का मानलो जैसे ये neuron का जो output होता है वो zero हो जाता है आप कुछ भी input दो It does not depend on the input output हमेशा ही zero रहता है इसी को बोला जाता है dead neuron dead neuron एक ऐसा neuron है जो कुछ सीख नहीं रहा input के basis पे output change नहीं हो रहा for any given input the output is zero ऐसी neuron को बोला जाता है dead neuron और सबसे बड़ी problem क्या है dead neuron की कि वो forever dead रहता है एक बार मर गया तो वो हमेशा ही zero का ही output देगा आप ऐसा मान सकते हो कि वो अब इस neural network में है ही नहीं तो होगा क्या ऐसा problem से dying value problem से होता क्या है कि अगर आपके 50% से जादा neurons के साथ ये problem होने लग जाए और आपके 50% से जादा neurons अगर dead neuron बन जाए तो ये problem होगा कि आप जो model train कर रहे हो अपने given data के उपर तो आप क्यों train कर रहे हो because आप data के अंदर के patterns को capture करना चाहते हो but since अब आपका model is operating at a performance level of less than 50% आधे notes काम ही नहीं कर रहे तो obviously data के patterns को आप अच्छे तरीके से capture नहीं कर पाओगे जो representations है data में आप उसको धंग से capture नहीं कर पाओगे जो high level representations है वो आप handle नहीं कर पाओगे आप बदले में आपको एक low level representation मिलेगा जो की बहुत अच्छा नहीं होगा और सबसे खराब सिनारियो में worst case scenario में ये हो सकता है कि आपके 100% neurons dead हो जाए उस case में आपका network है ही नहीं ऐसा समझो कि कोई भी node exist ही नहीं करता क्योंकि कोई भी सीखी नहीं रहा है तो फिर फायदा ही नहीं होगा neural network apply करने का तो यही सबसे बड़ा problem है relu का की dying relu problem हो सकता है और अगर बहुत जादा neurons में dying relu problem हो गया more than 50% में तो आप अपने data में छुपे हुए patterns नहीं खोच पाओगे ठीक है तो सबसे पहले अब हम समझेंगे कि dying relu problem होता क्यों है ठीक है और फिर हम समझेंगे कि उसको solve कैसे किया जाता है उसको हटाने के तरीके क्या है चलो फिर गाईज एक बाद समझने की कोशिश करते हैं कि dying relu problem होता क्यों है मैं आपको एक mathematical intuition देने की कोशिश करता हूँ और फिर मैं आपको exact reasons बताऊंगा ठीक है थोड़ी दिर के लिए हम लोग क्या करते है एक छोटा सा setup assume करते है जहां पर हमारे पास दो neurons है यह मेरा input layer है यह मेरा hidden layer है इसमें बस एक unit है और यह मेरा output layer है इसमें भी एक unit है ठीक है simple सा setup है यहां से input जा रहा है यहां पे मेरे weights है यह मेरा bias है यह भी मेरा weight है w3 और यहां पे मुझे y hat मिल रहा है मेरा output ठीक है अब हम इस particular neuron के उपर focus करने वाले है इसका setup समझना equal to max of 0,z1 ठीक है जहां पे z1 क्या है z1 is basically w1 x1 plus w2 x2 plus b1 ठीक है इस mode पे जितनी भी चीज़े आ रहे है उसका weighted sum और उसी z1 को आपने यहां पे भेज दिया ठीक है अब थोड़ियर के लिए एक assumption लेते हैं कि मान लो यह जो चीज़ है यह less than 0 है जैसे यह less than 0 होगा इसका activation क्या हो जाएगा a1 क्या हो जाएगा a1 will be equal to 0 राइट अब एक और चीज़ अगर a1 0 है तो a1 का जो derivative होगा with respect to z1 वो भी 0 हो जाएगा ठीक है अब यह एक बहुत important point है यह derivative अगर 0 है तो फिर यह दोनो weights कभी update नहीं होंगे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ यह दोनो weights को update करने के लिए आप क्या करते हो आप back propagation algorithm में यह काम करते हो यह हमारा gradient descent का update rule है अब यहाँ पर notice करना एक चीज़ कि जब आप यह derivative निकालने जाते हो या फिर also sorry यहाँ पर यह w2 होगा जब आप यह derivative निकालने जाते हो तो इन दोनों ही derivatives को निकालने के process में यह वाला term use होगा ठीक है और अगर यह वाला term 0 है तो फिर यह दोनो derivatives भी 0 हो जाएंगे और जैसी यह दोनों term 0 हो जाएंगे तो old और new के बीच में कोई difference नहीं होगा और आपका w1 और w2 दोनों ही update नहीं होगा in short आपका यह जो relu यहाँ पे लगा होआ है इसकी वज़े से यह वाला node एक dead node बन जाएगा क्योंकि वो weights अपने update ही नहीं कर पा रहा basically input के basis पे वो कुछ सीख नहीं रहा अब मैं आपको जल्दी से यह point prove करके दिखाता हूँ कि इस derivative को calculate करने के लिए आपको इसकी जरूरत पड़ेगी तो चलो for argument's sake हम लोग थोड़ी दर के लिए माल लेते हैं कि यह जो neural network है हमें निकालना है यह quantity dell l by dell w1 और हमें यह निकालना है dell l by dell w2 देखो यह कैसे निकलेगा हमारा जो loss है वो depend कर रहा है हमारे y hat के उपर ठीक है हमारा जो y hat है वो तीन चीजों पर depend करेगा वो depend करेगा इस weight के उपर w3 b2 और साथी साथ इस neuron के output as in a1 के उपर a1 जो अपना है वो depend करेगा z1 के उपर और z1 इन 5 चीजों के उपर depend करता है w1 के उपर w2 के उपर x1 के उपर x2 के उपर और b1 के उपर हमें निकालना है dell l by dell w1 इसका मतलब हम इस रस्ते से बढ़ेंगे ठीक है तो basically ये निकालने के लिए हो जाएगा dell l by dell w1 हो जाएगा dell l by dell y hat multiplied by dell y hat by dell a1 multiplied by dell a1 by dell z1 multiplied by dell z1 by dell w1 chain rule apply किया हमने और similarly जब आप dell w2 के रिस्पेक्ट में निकालोगे सब कुछ सेम रहेगा पहले चार टर्म्स will exactly be the same like this बस लास्ट में z1 by dell w2 हो जाएगा अब मैं फोकस करना चाहता हूँ इस तर्म के उपर यह देखो ठीक है यही है वो टर्म अगर यह चीज नेगटिव हो गई तो यह चीज भी नेगटिव होगी और जैसी यह 0 होगा यह 0 होगा यह दोनो 0 हो जाएगा और जैसी यह दोनो 0 हो जाएगा w1 पुराना और नया बराबर है w2 पुराना और नया बराबर है basically ये दोनों update नहीं होंगे यही होता है dying relu problem फिर से सुन लो अगर एक किसी particular neuron में जो आपका weighted sum है ये 0 हो जाए तो relu का जो derivative है वो 0 हो जाता है अब relu का जो derivative है वो use होता है update rule में तो फिर वो पूरा update 0 हो जाता है और जैसी update 0 होता है तो आपके weights update होते नहीं है ठीक है तो mathematical intuition तो यही है अब बस पूरा सवाल ये है कि ये जो चीज है ये negative कब होती है क्योंकि सब कुछ इसके negative होने पर ही हो रहा है अब हम इसी बारे में बात करेंगे कि ये जो term है मैं यहाँ पे नीचे लिखता हूँ z1 जो था w1 x1 plus w2 x2 plus b1 ये less than 0 कब होता है या फिर क्या reasons है इसके negative होने के अब देखो guys generally speaking इस पूरे term के negative होने के दो reason हो सकते है ठीक है first reason is अगर आपका learning rate is very high ये जो equation देख रहो न अगर इसमें आपने learning rate बहुत high कर दिया तो उसकी वज़े से ये पूरा term can become negative let me explain this to you ठीक है माल लो आपने पहला row का data यहां पे insert किया और उसके लिए ये पूरा term positive है ये पूरा term positive है ठीक है मतलब derivative वगरा 0 नहीं हो रहा तो आपने जब update किया weights को तो update rule ये रहा बट आपने क्या किया by the way ये पूरा derivative कुछ आएगा बट आपने ये learning rate बहुत high set कर दिया तो ये जो पूरा term है ये बहुत ज़ादा positive में आ गया अब आप एक छोटे से number से एक बहुत बड़ा value अगर subtract करोगे तो ये जो w1 है ये negative हो जाएगा similarly ये जो w2 है ये भी negative हो जाएगा और इन दोनों के negative होने की वज़े से अगले cycle में जो z1 calculate होगा वो negative हो सकता है ठीक है तो अगर आपका learning rate बहुत high है तो उसकी वज़े से अगले cycle में w1 और w2 negative हो जाएगा जिसकी वज़े से ये पूरा term negative हो जाएगा और dying value problem हो सकता है और जो second सबसे बड़ा reason है इस पूरे term का negative होने का वो है high positive bias I'm sorry high negative bias high negative bias ये जो bias term है ना अगर ये बहुत negative हो जाए ठीक है अगर ये negative हो जाए तो फिर ये कितना भी positive हो फरक नहीं पड़ता ये पूरा का पूरा equation will be negative ठीक है तो यही दो major reasons होते है अब आप सोच सकते हो कि bias negative होगा क्यों दो reasons हो सकते है या तो आपने शुरू में ही जादा value से start किया हो bias के या फिर second reason ये हो सकता है कि आप अपने bias को भी update करते हो using the same update rule ठीक है अब यहाँ पर भी मालो अगर आप में learning rate high set कर रखा है तो उसकी वज़े से हो सकता है कि subsequent cycles में आपका bias negative होता जाए और फिर बड़ा हो जाए मतलब negative value काफी बड़ी हो जाए जिसकी वज़े से ये पूरा term negative हो जाए और dying value problem हो जाए तो in a way high bias can also be because of high learning rate तो यही दो major reasons हैं जिसकी वज़े से आपका dying value problem होता है तो हमने dying value problem समझ लिया और हमने उसके पीछे के reasons भी समझ लिये अब हम ये देखेंगे कि उसको solve कैसे किया जाता है बट वो बताने के पहले मैं एक last point और discuss करना चाहता हूँ कि हम ये क्यों बोलते हैं कि neuron is dead dead का मतलब है permanently dead ठीक है मतलब अगर एक बार ये value negative होई तो तुरंट के तुरंट ये dead हो जाता है हमारा neuron मतलब future में भी किसी भी point पे ये वापस positive value नहीं देगा ठीक है ऐसा क्यों बोलते हैं अब बहुत simple आप देख सकते हो Z1 जो है अगर एक बार negative हो गया तो ये recover नहीं कर सकता वापस positive नहीं हो सकता उसका reason ये है कि दो reasons थे negative होने के पहला माल लो bias बहुत negative हो गया है तो अगर bias बहुत negative हो गया है तो होगा क्या आपके weights update नहीं होगे इसका मतलब अगले cycle में भी weights वही है जो पिछले cycle में थे बस आप change क्या कर सकते हो ये x1 और x2 basically अपना input change कर सकते हो but input भी बहुत change नहीं होगा because आपने input को normalize कर रखा है तो वो 0 से 1 के बीच में होंगे तो ये इतने छोटे हैं कि ये बहुत negative bias को overcome करके इस चीज को positive नहीं बना पाएंगे ठीक है second reason ये था कि आपका w1 और w2 negative हो चुका है because of a high learning rate इस case में भी अगर आप समझो तो w1 और w2 तो change होगा नहीं भी एक छोटा ही number है तो x1 और x2 के change होने से भी कुछ नहीं होने वाला because again वो इस given range में है normalized है ठीक है तो that is why एक बार अगर आपका neuron dead हुआ या die किया तो it's permanently dead और वो recover नहीं कर सकता it's not recoverable ठीक है तो बस वही पंगे है इसके कि अगर इस तरीके से 50% या उससे जादा neurons dead हुए तो आपका network फिर अच्छा perform नहीं कर पाएगा ठीक है तो now let's discuss what are the solutions what are the solutions so 3 solutions मैं आपको बताता हूँ पहला solution है to set low learning rates आपको बताया था learning rate अगर high होता है तो उससे problem हो सकता है तो simple तरीका है कि learning rate को आप कम set करो पहला solution दूसरा solution है bias को एक positive value से set करो क्योंकि bias के negative होने से problem हो रहा है एक बढ़िया positive value है point zero one experimentally proven है it is sufficiently large enough कि आपका dying value problem ना हो ठीक है और तीसरा है don't use value instead value के कुछ variants आते हैं वो use कर लो ठीक है अब देखो पूरा problem हम ये जो discuss कर रहे हैं हो तो रहा है value की वज़े से because value ऐसा function है जो जैसे ही negative होता है तो उसका derivative भी negative होता है और उसके derivative को हम update rule में use कर रहे हैं जिसकी वज़े से ये पूरा term zero हो जा रहा है और कोई update नहीं हो रहा है तो in a way जिस तरीके से ये function काम करता है उसके तरीके में problem है तो what if हम value को थोड़ा सा change कर दे ठीक है और change हम इस तरीके से करें कि जो positive points है value के वो हम रख ले और जो ये problem है इसको हम remove कर दे तो अब हम पढ़ने वाले हैं कुछ variants जो बिल्कुल value के जैसे हैं बस उनमें ये वाला problem नहीं है जिसकी वज़े से dying value problem होता है वीडियो में हम दो type के variants देखेंगे रेल्यू के पहले होंगे linear variants और दूसरे होंगे non-linear variants linear variants वो variants है जो रेल्यू के उपर linear transformation लगाने से मिलते हैं और non-linear variants वो हैं जिनके लिए हमें रेल्यू के उपर एक non-linear transformation अप्लाई करना पड़ता है linear में हम दो चीज़े पढ़ेंगे एक हम पढ़ेंगे leaky रेल्यू और दूसरा हम पढ़ेंगे parametric रेल्यू ठीक है non-linear में भी हम दो चीज़े पढ़ेंगे एक होगा exponential linear unit एल्यू और एक होगा cell you जिसको हम बोलते हैं scaled exponential linear unit ठीक है तो हमारे अब इस वीडियो का target है ये चारो जो variant से रेल्यू के इनको ध्यान से पढ़ना so जो पहला variant हम लोग पढ़ने जा रहे है रेल्यू का वो है leaky रेल्यू ठीक है इसका graph आपके सामने है मैं आपको इसका formula बताता हूँ इसका formula होता है ये ठीक है so बहुत simple है अगर z का value positive है तो output होगा z ठीक है और अगर z का value negative है तो आपका output हो जाएगा 1 by 100 of z basically a fraction of z ठीक है अब ये छोड़े से change से क्या फाइदा होता है कि आपका जब भी negative value है z का जब भी negative value है तो output is not 0 it is 0.01 times of z ठीक है अब इससे क्या फाइदा हुआ कि जो derivative है जब आप इस function का derivative निकालते हो तो जब derivative आप z greater than equal to 0 के लिए निकालते हो तब तो वो 1 ही रहता है बट z less than 0 के लिए अब वो 0 ना हो करके 0.01 रहता है तो system में एक छोटा gradient flow करता रहता है ठीक है तो जो main problem था value का कि derivative of value is 0 for z less than 0 वो problem आप यहाँ पे नहीं है अब यह 0 नहीं है तो जब आप weights update करने जाओगे उस formula से तो यह वाला term कभी भी 0 नहीं होता है और 0 नहीं होने की वज़े से आपका छोटा छोटा changes at least होता रहता है ठीक है कभी भी dying value problem नहीं होगा ठीक है यह चीज आपको मैं यहाँ से भी दिखा सकता हूँ यहाँ पे side by side comparison है दोनों का यू किन सी जो blue वाला है वो value है और I'm sorry जो आपका purple वाला है वो value है और जो आपका blue वाला है वो आपका leaky value है so negative side में value पूरा 0 रहता है बट यह 0.01 के slope से बढ़ता है ठीक है similarly यहाँ पे इनके derivative का graph है so यहाँ पर you can see derivative is 0 in the negative direction for value बट लीकी value के लिए थोड़ा सा यहाँ पे 0.01 पे आपका gradient flow करता है ठीक है तो यही सबसे बड़ा difference है अब अगर आपको advantages बताए जाएं तो 3-4 advantages हैं लीकी value के सबसे पहला है कि यह non saturated है मतलब दोनों तरफ से unbounded है दोनों direction में कितना भी आगे जा सकता है ठीक है दूसरा easily computed कोई exponent terms नहीं है तो फिर आप easily calculation कर सकते हो fast calculation होगा third no dying value problem और fourth is close to zero centered क्योंकि value आपकी positive और negative दोनों साइड जा रही है you can see negative side में भी जा रही है positive side में भी जा रही है तो perfectly zero centered तो नहीं होता है but close to zero centered होता है because negative and positive दोनों type की values आपकी यहाँ पे मिलती है ठीक है तो यही सबसे बड़े benefits है leaky value यूज करने के इसका बस एक ही disadvantage है and इसको disadvantage बोलना गलत होगा बस लोग यह question करते है कि यह point zero one ही क्यों लेना है ठीक है ना formula में यह point zero one ही क्यों लेना है कुछ और भी ले सकते थे right तो यह experimentally prove हुआ था but अगर आप चाहो तो आप इसको change कर सकते हो ठीक है वही हम लोग पढ़ेंगे next जब हम पढ़ेंगे parametric value next let's discuss parametric value बिल्कुल similar है leaky value जैसा ही है बस एक difference है कि यहाँ पे negative side में जब x होता है तो output is a times x ठीक है वहाँ पे क्या था 0.01 time x यहाँ पे a times x है where a is a trainable parameter so जब आपका model train हो रहा होता है तो a का भी सही value वहाँ पे train होता है just like any other hyper parameter a is a trainable parameter जो training के time पे जिसका best value निकाला जाता है according to the given data ठीक है तो parametric value के सारे advantages बिलकुल वही है जो reeky value के है बस a की benefit है कि depending on the data यहाँ पर a का value निकलता है और आप कह सकते हो कि थोड़ा ज़ादा flexibility आता है इसकी वज़े से ठीक है तो कभी-गभी इसका performance is better than leeky value ठीक है apart from that there is no difference everything is exactly the same so जो next variant हम लोग पढ़ने जा रहे है value का उसका नाम है ELU या exponential linear unit ठीक है कैसे बनता है बहुत simple है सब कुछ value के जैसा ही है अगर आप positive x की बात कर रहे हो negative x में यह formula बन जाता है ठीक है alpha times e to the power x minus 1 where alpha is a constant ठीक है जिसका value आप चूस करते हो generally इसका value 0.1 से 0.3 के बीच में रहता है और जैसे इससे आप value बढ़ाते हो alpha का यह curve थोड़ा इस तरीके से move करता है जैसे इससे आप values बढ़ा होगे यह curve थोड़ा ऐसे move करता है ठीक है alu का सबसे बढ़ा जो फाइदा है वो यह है कि जब लोगों ने इसके उपर experiments perform करके देखे तो इसका performance was better than relu कई तरह के data sets के उपर relu से अच्छा perform कर रहा था एक reason यह हो सकता है जैसा बताया जाता है कि this function is always continuous जैसे relu में there is a discontinuity at x is equal to 0 यहाँ पे there is no discontinuity the function is always continuous always differentiable यहाँ पे इसका differentiation का formula है positive के लिए बिलकुल relu की तरह 1 negative के लिए lu function ही वापस आ जाएगा plus alpha constant यह आपका differentiable derivative है यहाँ पे मैंने plot कर रहा है derivative का curve blue वाला curve है lu का और orange curve है उसके derivative का ठीक है तो मैं एक बार इसके benefits या advantages आपको बता देता हूँ सबसे पहला जो advantage है वो यह है कि इसके value is close to zero centered ठीक है और zero centered होने की वज़े से इसका जो convergence होता है सही solution की तरफ it's faster ठीक है second experiment से प्रूव हुआ है कि generalized results are better मतलब test data के उपर बढ़िया results आते है better than value in certain cases ठीक है dying value problem नहीं है क्योंकि negative side में भी कुछ value है और बाकी एक बहुत बड़ा इसका फायदा यह है कि it's always continuous as well as differentiable ठीक है तो यही चार सबसे बड़े फायदे हैं और इसलिए आज की rate में industry में LU use होता है ठीक है एक disadvantage का अगर आप बात करो तो एक बड़ा disadvantage है कि computationally थोड़ा expensive है because simple सी बात है e to the power x calculate करना पढ़ रहे तो उसकी वज़े से थोड़ा सा slow हो जाता है but since zero centered है data तो convergence faster होता है ठीक है उतने जादा cycles की जरुरती नहीं पड़ती ठीक है तो यह हो गया अपना LU सो जो लास्ट वेरियंट हम लोग रेलियू का देखने जा रहे है उसका नाम है सेल्यू या फिर scaled exponential linear unit आप उसको बुला सकते हो exponential linear unit इलू जैसा ही है बस इसमें एक difference आ जाता है difference यह है कि अगर आप formula पर focus करो तो सब कुछ बिलकुल सेम है इलू की तरह बट यहाँ पर बस एक lambda के factor से multiplication होता है ठीक है तो everything is same except this lambda ओके so lambda का by the way experimentally जो value निकला है वो यह निकला है और यह जो a है या फिर alpha बोल सकते हो इसका value यह है ठीक है and these are fixed parameters these are not trainable parameters ठीक है these are fixed parameters पहले से आप इसका value बता देते हो अब cell you जो है यह थोड़ा अजीब सा एक activation function है बहुत recent years में आया है यह और जहाँ आप इसको use किया है results अच्छे आये है in fact इसकी एक बहुत बड़ी खूबी है जो मैं थोड़ी दिर के बाद आपको बताऊंगा but unfortunately यह function अभी भी उतना use नहीं होता because it's relatively new और इसके ओपर जादा research अभी हुआ नहीं है जिन्होंने यह paper मतलब जिन्होंने यह function बनाया उन्होंने एक 90 प्लस pages का एक paper publish किया जो खुद में पढ़ना बहुत difficult हो जाता है so that is why I guess अभी तक पूरी तरीके से adoption हुआ नहीं है अगर आप देखना चाहों तो this is the graph positive side में सब कुछ value के जैसा है but वो lambda के factor से multiply हो जाता है और negative side में आपका दो चीज़ों पर depend कर रहा है alpha के उपर भी और lambda के उपर भी ठीक है तो this is the graph of cell you अगर आप derivative का बात करो तो derivative बहुत ही simple है this is the derivative of cell you और उसका graph कुछ ऐसा दिखाई देता है ठीक है तो इसमें सारी खूबियां है value वाली एक जो extra advantage आता है cell you के साथ वो ये है कि it is self-normalizing इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप किसी layer में cell you लगाते हो तो उस layer से जो activation मिलता है it is normalized normalized का मतलब कि उन सारे activations का जो mean होगा that will be equal to 0 और जो standard deviation होगा that would be equal to 1 और ऐसा होने की वज़े से क्या होता है कि आपका जो neural network है वो बहुत तेजी से converge करता है it converges faster ठीक है and also results से यही समझ में आए कि जो output होता है जो generalization होता है वो भी बहुत अच्छा होता है cell you के case में ठीक है तो सबसे बड़ा benefit अगर आपसे कोई पूछ ले cell you का क्या है इसलिए आप देखोगे कि बहुत कमी जगों पर cell you use होता है but over the years ऐसा हो सकता है कि future में हमें कई जगों पर relu के बदले cell you दिखाई देने लग जाए ठीक है तो I hope आपको यह पूरा discussion समझ में आया So guys that was the video I guess आपको relu के सारे variants clear हो गए अभी भी हमारा activation function के उपर जो discussion है वो complete नहीं हुआ है कुछ activation functions अभी भी बाकी है So I'll take one more video जहां पर मैं बाकी सारे बचे हुए activation functions आपको पढ़ा दूँगा ठीक है अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और प्लीज सब्सक्राइब चनल थैंक्स वर वाचिंग बाइ